नमस्कार, ग्लोबल कंपटीशन कॉलेज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम एक अति महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है जिला वन्य पशु पक्षी। यानी अपने प्रत्येक जिले का एक प्रतीक वन्य जीव है और उसी के नाम से उसको जाना जाता है। और ये ऐसा किया गया वन्य जीव संरक्षण के लिए। वन्य जीव संरक्षण के लिए राजस्थान के 33 जिलों में 33 वन्य जीवों को उस जिले का प्रतीक बनाया गया ताकि उनका संरक्षण हो सके। और ये 2015 में घोषित किए गए थे। और आजकल एग्जाम में क्वेश्चन भी इनके बारे में एक न एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अपन पढ़ रहे हैं जिला वन्य पशु पक्षी। अपने टॉपिक का नाम है जिला वन्य पशु पक्षी। जैसे 33 जिले हैं तो 33 के 33 जिलों के जितने भी प्रतीक पशु पक्षी को बनाया गया है वन्य जीवों को, उसके बारे में अपने को पढ़ना है। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये जो 33 है, पूरे 33 के 33 एक साथ आपको याद नहीं होंगे। कई बार अपन करते हैं जैसे कोई लंबी मीनिंग होती है तो उसको एक साथ अपन को वो मीनिंग याद नहीं होती है तो अपन क्या करते हैं, उसको दो या तीन भागों में बांट लेते हैं। तो इसी प्रकार ये 33 के 33 अपने को एक साथ याद नहीं हो सकते, इसके लिए अपन इनको सात टुकड़ों में बांट लेते हैं। 33 को सात टुकड़ों में, यानी सात अपने जो संभाग है इन सात संभाग के हिसाब से इसको बांटकर अपन 33 जो वन्य पशु पक्षी प्रतीक है उनके बारे में अपन उनको याद करेंगे। साथ ही ट्रिक के माध्यम से भी याद करेंगे और डायरेक्ट भी अपन याद करने की कोशिश करेंगे। और कई जिलों में जैसे कोई वहां फेमस है तो उसको अपन सीधा भी याद कर लेंगे। ये बीकानेर संभाग है, आपको यहाँ बिंदु दिख रहा है, ये अलग कलर जो आपको दिख रहा है ये बीकानेर संभाग के चार जिले हैं। ये जोधपुर संभाग है और ये अलग से जो डायग्राम में कलर दिख रहा है आपको, ये जोधपुर संभाग के छह जिले हैं। ये उदयपुर है, यहाँ पे उदयपुर संभाग, और ये उदयपुर संभाग में आने वाले छह जिले हैं। ये अजमेर संभाग है और अजमेर संभाग के चार जिले हैं। ये कोटा संभाग है और कोटा संभाग के चार जिले हैं। इधर ये भरतपुर है और ये भरतपुर संभाग के चार जिले हैं। और इधर ये अपने जयपुर और ये जयपुर संभाग के पांच जिले। तो इन जो तैतीस प्रतीक चिन्ह है इनको अपन अलग अलग तरह से डिवाइड करते हैं। थोड़ी देर के लिए आप दिल और दिमाग दोनों सामने रखना। सबसे पहले अपन गंगानगर से शुरू करते हैं। गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू, इन चार के प्रतीक अपन सबसे पहले देख रहे हैं। तो गंगानगर का जो प्रतीक माना गया है वो है चिंकारा। चिंकारा जो राजस्थान का क्या है, राजस्थान का राज्य पशु जो है वन्य जीव की श्रेणी में राज्य पशु। हालांकि पालतू श्रेणी में ऊंट को राज्य पशु घोषित किया गया है, लेकिन वन्य जीव की श्रेणी में चिंकारा अपने राज्य पशु है। ध्यान रखना, चिकारा और चिंकारा में अंतर है। चिकारा एक वाद्य यंत्र है और चिंकारा ये अपना राजस्थान का वन्य जीव राज्य पशु है। और गंगानगर का क्या है? प्रतीक चिन्ह है। प्रतीक गंगानगर का जो वन्य जीव है वो चिंकारा है। दूसरा अपन देखते हैं हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ का है छोटा किलकिल, छोटा किलकिल। हनुमानगढ़ का जो प्रतीक वन्य जीव है वो है छोटा किलकिल। बीकानेर, देखो बीकानेर में एक गजनेर स्थान है और गजनेर का रेत का तितर या जिसको बटबड़ पक्षी या बटबड़ तितर भी कहते हैं या भट्ट तितर भी कहते हैं, वो प्रसिद्ध है। तो उसी के संरक्षण के लिए बीकानेर का प्रतीक बनाया गया भट्ट तीतर, भट्ट तीतर। और अब अपने बचा ऊपर वाले संभाग में से चूरू। तो चूरू में आपको पता है ताल छापर एक स्थान है जो काले हिरणों के लिए, कृष्ण मृग के लिए प्रसिद्ध है। और यहाँ चूरू का प्रतीक क्या हो गया? काला हिरण, काला हिरण। तो ये चार सबसे पहले आप ध्यान रखना, चिंकारा, छोटा किलकिल, भट्ट तीतर और काला हिरण। तो इसको आप आसानी से याद कर सकते हो बिल्कुल इजी वे में, और फिर भी याद नहीं होता है तो आप इसकी एक ट्रिक लिख लेना। पहले की ट्रिक है चिंकी, ची से चिंकारा, की से किलकिल, चिंकी, तीतर है, तीतर, बट तीतर और है का मतलब है हरिण, जो चूरू का अपने प्रतीक है, चूरू का प्रतीक है। आगे अपन देख रहे हैं जोधपुर संभाग के बारे में, जिसमें छह जिले हैं। जोधपुर का खुद का सबसे पहले अपन देख रहे हैं तो कुरजा, आपने सुना होगा फलोदी, खींचन गांव, फलोदी के पास खींचन गांव जो है वो कुरजा पक्षी के लिए जाना जाता है। तो जोधपुर का जो प्रतीक वन्य जीव है वो है कुरजा। जैसलमेर, जैसलमेर में लाठी सीरीज क्षेत्र आपने नाम सुना होगा, और लाठी सीरीज क्षेत्र में गोडावण पाया जाता है, गोडावण। और गोडावण राजस्थान का क्या है? राज्य पक्षी भी गोडावण है, तो इसका हो गया गोडावण। बहुत कम मात्रा में अब ये बचा है, इनकी संख्या बहुत कम बची है गोडावण की। आगे है बाड़मेर, बाड़मेर का है मरु लोमड़ी, मरु लोमड़ी। जालोर, जालोर का ध्यान रखना, जालोर में सुंदा माता पर्वत आपने सुना होगा, सुंदा भालू अभ्यारण्य आपने नाम सुना होगा। तो यहाँ पे जालोर में होगा भालू, जालोर का जो प्रतीक वन्य जीव है वो है भालू। आगे सिरोही, सिरोही जहां पे माउंट आबू है, जहां पे गुरु शिखर है, सिरोही में आपने पता सुना होगा माउंट आबू जो है वहां पर जंगली मुर्गे पाए जाते हैं। जंगली मुर्गे माउंट आबू प्रसिद्ध हैं, माउंट आबू अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। और यहीं पर इसका जो प्रतीक माना गया वो मुर्गे की पत्नी को माना गया है, मुर्गी को, जंगली मुर्गी।
जंगली मुर्गी। इधर पाली, और पाली में प्रतीक चिन्ह है तेंदुआ। तो देखें आप, छह कंप्लीट है, कुर्जा, गोडावण, मरु लोमड़ी, भालू, जंगली मुर्गी और तेंदुआ। तो ये जोधपुर संभाग के, जोधपुर संभाग के प्रतीक चिन्ह है जो वन्य जीव के हैं, और इनकी ट्रिक आप ध्यान में रखना। जंगली, जंगली कुत्ते, भालू, देखो इसमें जंगली कुत्ते, इसमें भालू है, लोमड़ी है, और क्या बचा? देखो जंगली में तो जंगली मुर्गी आ गई, कु से कुर्जा, ते से तेंदुआ, और इधर भालू, फिर लोगो, जंगली कुत्ते, भालू, लोगो। तो ये अपने जंगली मुर्गी, कु से कुर्जा, ते से तेंदुआ, भा से भालू, भालू से भालू, और लो से लोमड़ी और गो से गोडाउन। ये अपने इसके लिए तीसरा, दूसरा जो अपन पढ़ रहे हैं इस संभाग के लिए। अगला अपन पढ़ रहे हैं उदयपुर। उदयपुर में मुख्य उदयपुर की बात करें तो बिज्जू, उदयपुर का जो प्रतीक है वो है बिज्जू। अगर राजसमंद की बात करें तो भेड़िया, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य राजसमंद नाम सुना होगा आपने, और वो भेड़िया के लिए प्रसिद्ध है, भेड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। तो ये राजसमंद का प्रतीक हो गया भेड़िया, बिज्जू हो गया उदयपुर का। इधर डूंगरपुर की बात करें तो डूंगरपुर में है जंगली, उदयपुर, डूंगरपुर का है, उदयपुर का बिज्जू, जंगली धोख, और बांसवाड़ा का है जल पीपी। प्रतापगढ़, देखो प्रतापगढ़ में सीता माता अभ्यारण्य है और प्रतापगढ़ सीता माता अभ्यारण्य में उड़न गिलहरियां पाई जाती है, तो प्रतापगढ़ का हो गया उड़न गिलहरी, उड़न गिलहरी। चित्तौड़, चित्तौड़ का है चौसिंगा, जंगली धोख, बिज्जू, भेड़िया, चौसिंगा, उड़न गिलहरी, जल पीपी, ये अपने उदयपुर संभाग के हैं। उदयपुर संभाग की भी आप अलग से ट्रिक अगर ध्यान में रखना चाहो तो इधर लिख देता हूं मैं, यहां दिख रहा है आपको। तीसरा अपन देख रहे हैं उदयपुर संभाग, और उदयपुर संभाग की अपने है भेड़िया, धोखे से बीजू का बीजू का जल पीकर उड़ा। भेड़िया राजसमंद हो गया, धोखे धोख ये हो गया अपने उदयपुर का, से का यहाँ कोई मतलब नहीं है, बीजू उदयपुर हो गया, का का यहाँ कोई मतलब नहीं है, जल पीकर तो जल पीकर हो गया जल पीपी, और उड़ा का मतलब उड़न गिलहरी। आगे कोटा संभाग की अपन बात करते हैं तो कोटा संभाग में कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़ है। सबसे पहले बूंदी का देखें तो बूंदी का है सुरखाब, बूंदी का है सुरखाब। और उसके बाद कोटा का देखें तो कोटा का है उदबिलाव, कोटा का है उदबिलाव। उसके बाद बारां का देखें तो बारां का है मगर। झालावाड़ का देखें, देखो झालावाड़ गागरोन का किला आपने सुना होगा, गागरोनी तोता आपने सुना होगा, और गागरोनी तोता वही है जिसने पद्मिनी वाला मोटा लफड़ा करवाया था, तो ये अपने झालावाड़ से संबंध रखता है गागरोन। तो झालावाड़ का होगा गागरोनी तोता, गागरोनी तोता। तो ये चार हो गए अपने सुरखाब, उदबिलाव, मगर और गागरोनी तोता। और इसकी अगर ट्रिक की बात करें तो इसकी ट्रिक इधर लिख देते हैं चार नंबर की। इसकी ट्रिक है तोता उमस। ये ट्रिक सिर्फ और सिर्फ आपको बेसिक नॉलेज होगा और कहीं एक आप भूल रहे हो तो ही काम करेगी, वरना ट्रिक काम नहीं करेगी। इधर भरतपुर संभाग का देखते हैं अपने, भरतपुर का है सारस, धौलपुर का, धौलपुर का है अपने पंचीरा, करौली, करौली का है घड़ियाल, और सवाई माधोपुर, देखो सवाई माधोपुर में रणथंभौर है और रणथंभौर बाघ अभ्यारण्य है, तो यहाँ का है बाघ। तो सवाई माधोपुर का बाघ घड़ियाल हो गया, करौली का पंछीरा हो गया, धौलपुर का और भरतपुर का सारस। और इसकी अगर आप ट्रिक ध्यान में रखना चाहो तो इसकी ट्रिक होगी बाघ पंछी सा, बा से बाघ, घ से घड़ियाल, पंछी से पंछीरा और सा से सारस। फिर जयपुर संभाग की बात करते हैं। अगर अपन इसकी बात करें झुंझुनू की, तो झुंझुनू का है काला तीतर, सीकर की बात करें तो सीकर का है शाहीन। जयपुर की बात करें तो जयपुर का है चित्तल। दौसा की बात करें तो दौसा का है खरगोश, दौसा का है खरगोश। और अलवर की बात करें तो अलवर का है सांभर। देखें, झुंझुनू काला तितर, सीकर शाहीन, जयपुर चित्तल और दौसा खरगोश और अलवर सांभर। और इसकी अगर ट्रिक आप देखना चाहो तो इसकी ट्रिक है शाहीन सा चीखा, शाहीन सा चीखा सांभर, शाहीन सा चीखा सांभर। देखो शाहीन सीकर का है, सा, सा का मतलब है यहाँ सांभर, सॉरी शाहीन सा चीखा तीतर, शाहीन, फिर सा का मतलब यहाँ सांभर है, फिर ची का मतलब चित्तल, फिर ख से खरगोश और लास्ट में तीतर। तो शाहीन सा चीखा तीतर। फिर अपने बचता है अजमेर संभाग, अजमेर संभाग के बहुत ईजी है। नागौर, नागौर का है राजहंस। देखो राजहंस यहाँ का है। अजमेर का है खड़मोर, खड़मोर। ये दो याद हो गए तो बाकी के दो जिलों के याद हो जाएंगे। यहां राजहंस में से हंस ले आओ टोंक में हंस, और यहां खड़मोर में से मोर ले आओ भीलवाड़ा में। तो ये बहुत ही इजी हो गया। और ये सातवीं ट्रिक अपने को जो नागौर जिले का अपन ने देखा है, इसका है राख मोह, राख मोह। तो ये सात अपने संभाग के हिसाब से अपने 33 जिले जो है इनके जो प्रतीक वन्य पशु पक्षी है इनके बारे में अपन ने अध्ययन किया है। इसको आप इसी तरह से पहले मैप में भरना और मैप में भरने के बाद में अलग अलग संभाग के हिसाब से टुकड़ों में इसको याद करना ताकि इजी वे में याद हो जाए। और जो ये सोच रहा हो कि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आते हैं, वो पिछले पेपर उठा के देख लेना और फिर आके वापस याद कर लेना। तो इसको इसी तरह से पहले अलग अलग मैप में भरना, याद करना, अलग अलग हो जाए तो सबसे अच्छा, नहीं तो ट्रिक के हिसाब से सात ट्रिक सात संभाग की मैंने बनाई है, उसके हिसाब से आप याद कर लेना। और बिना बेसिक नॉलेज के ट्रिक काम में नहीं आएगी। और जिसको ये जो पक्षी जिनके देखे हुए नहीं है, पशु जो नाम इसमें सुने हैं आपने वो नहीं देखे हुए हैं, तो आप गूगल में जाके देख लेना, और कोई इनका इलाज नहीं है। या घूम घूम के जो अभ्यारण्य है जहां आपको जो मिले उसको देख लेना। आज की क्लास के लिए धन्यवाद, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।